काफी दिनों से हम लोग साथ में हैं, हम लोग रोज आते थे, ममी को देखते थे, ममी के साथ हम अच्छा टाइम गुजारते थे, हम आदा एक गुंटा यहां बैठते थे, राखी को बहुत तसली मिलती थी, काफी अच्छा लगता था, आज भी हमने यही सोचा कि हम ममी से मिल देंगे, राखी तो ममी को दिखाने के लिए आये थे, कि देखो ममी मैं आज कैसी लग रही हूं, पट फेर ऐसा हुआ नहीं, जिस दिन लाया था, यहां पर उस दिन भी क्रिटिकल थे, और उसके बाद दो चार, दो तीन दिन के लिए थोड़ी सी राहत हो गई थी, आउटर डेट वापस उनको आइसीओ में रखा गया, फिर दो दीन पहले वेंटिलेटर पे रखा गया, कल वेंटिलेटर हटा दिया था, आज आफटोर फिर से वेंटिलेटर पे रखा गया था. डॉक्टर की तरफ से यही था कि कंडिशन क्रिटिकल है और क्रिटिकल और होती जाएगी जैसे राखी आते थे राखी और में हम यहाँ आते थे जब राखी ममा को उनके मा को मा मा कहते थे वो कहते थे ममी मेरी तरफ देखो तो उनकी ममी जब राखी की तरफ देखते थे राखी इतना खुश हो जाते थे वो इतना खुश एक तरफ से उनके आखों से आसू आते थे और एक स्माइल भी रहती थी कि मेरी ममी देखो मुझे रही है मेरी मम्मी ठीक हो जाएगी उमीद तो थी के नहीं मम्मी को हम घर लेके ही जाएंगे डॉक्टर नहीं बोला था कि क्रिटिकल कंडिशन है बड़ उमीद होती है उपर वाला मैजिक कर देता है और सब कुछ ठीक हो जाता है इसी के उमीद में हँ मुद की बात को इंति कि कुछ फैमिली वाले लोग हैं उनके मामा है उनकी भावी उनके रियल ब्रदर है और का बाकी लोग अंदब वे हैं बस सब लोग पहुंचने ही वाले हैं कि अदिल कि में गाने किसला कि बात करने के हालात में नहीं थे, आज ममी देख भी नहीं पाए हमारी तरफ, आज ममी की हालात बहुत ही ज़्यादा खराफ थी, बड़ हमें नहीं लगा था कि ऐसा होगा, बड़ एक गंटे के अंदर सब कुछ खतम हो गया, अब राखी, हम लोग है राखी के साथ, मैं हूँ सब लोग है राखी के साथ, कुछ काम में अदिल, कुछ काम में उल्जे हुए थे, बस अभी आ रहे हैं, जब आव रहे हैं, वेंटिलेटर पे ही थे, ऑक्सीजन कम था, पल्स कम थी, लेकिन कभी कभी क्या होता है, जैसे कि हम पिछले दो तीन दिन से देख रहे हैं, कि फ् फिर ठीक हो जाता है, फिर फ्लेक्शुएट होता है, फिर ठीक हो जाता है, आज भी वही उमीद थी, लेकिन उमीद कामियाब नहीं होई, थांक्यू, खलो, खताती है,